मध्य प्रदेश में 28 नवंबर को होने वाले विधानसभा चुनाव के ठीक पहले एक न्यूज़ चैनल द्वारा चुनाव पोल निकाला गया है और इस पोल में कुछ चौंकाने वाले रिजल्ट आए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले भी एक सर्वे किया गया था, जिसमें Bhajpa को 142 सीटें जीतने का प्रयास लगाया जा रहा था, लेकिन इस बार ओपिनियन पोल में थोड़ा सा परिवर्तन हो गया है। ओपिनियन पोल के रिजल्ट के अनुसार Bhajpa को 128 सीटें मिलने की उम्मीद जताई जा रही है, वहीं Congress को 77 तथा अन्य दलों को 11 सीटें मिलने की उम्मीद है। हालाँकि ओपिनियन पोल के रिजल्ट के अनुसार सूत्रों का मानना है इस आंकड़े में आठ से दस सीटों का उतार चढ़ाव दिख सकता है। Mayavati की बहुजन समाजवादी पार्टी को इस ओपिनियन पोल के अनुसार आठ सीटें दी गई हैं, जो कि पिछले चुनाव से ज़्यादा है। गौरतलब है कि Bjp को होने वाला यह 128 सीटों का फायदा बसपा और Congress से गठबंधन तोड़ने का भी असर बताया जा सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, 2013 विधानसभा चुनाव के दौरान Congress और Bjp के बीच वोट का अंतर दो प्रतिशत से भी कम था और बसपा को उससे ज़्यादा प्रतिशत वोट मिला था। और अगर इस बार बसपा और Congress साथ गठबंधन करके चुनाव लड़ते हैं तो Bjp के लिए मुश्किल खड़ी हो सकती है और चुनाव के समीकरण बदल सकते हैं।